हेलो स्टूडेंट्स, आज हम class 9 की science की worksheet नंबर 71 कर रहे हैं। यह 18 जनवरी के लिए आई है। इसमें हम चैप्टर 13 पढ़ रहे हैं जिसका नाम है हम बीमार क्यों होते हैं। आज का हमारा टॉपिक है स्वास्थ्य और इसका महत्व। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। आजकल बहुत सारी बीमारियाँ फैल रही हैं। आप भी बीमारी से जरूर प्रभावित हुए होंगे। या तो हम शारीरिक रूप से प्रभावित होते हैं, बुखार हो जाएगा या खांसी जुकाम या कोई भी परेशानी होगी तो हम अपने कार्य अच्छे से नहीं कर पाएँगे और इसके कारण हम मानसिक रूप से भी परेशान हो जाते हैं। और क्योंकि इसमें काफ़ी पैसा लगता है तो हमें आर्थिक तंगी भी हो सकती है। इस प्रकार बीमारियाँ हमें बहुत अधिक तरीके से प्रभावित करती हैं और यह पाठ इसी से संबंधित है कि हम बीमार क्यों होते हैं। अगर हम बीमार ही ना हो या हम उसको कंट्रोल कर लें तो हम इन परेशानियों से बच जाएँगे। जिज्ञासा और ज्ञान इसके बारे में बात कर रहे हैं। जिज्ञासा पूछती है, ज्ञान आजकल बहुत से स्वस्थ लोग कोरोना वायरस से ग्रसित हो रहे हैं, इसका क्या कारण हो सकता है? बच्चों आप भी इस बात को सोचते होंगे कि कुछ लोगों को कोरोना वायरस ग्रसित कर रहा है जबकि कुछ को नहीं करता, तो यह क्या कारण है? ज्ञान बताता है, जिज्ञासा दीदी कोविड नाइन्टीन के फैलने के दो प्रमुख कारण हैं, कम प्रतिरोधकता एवं लापरवाही। यानी अगर हमारे शरीर में रोग प्रतिरोधकता क्षमता नहीं है, हम हमारी हमारा शरीर बीमारियों से लड़ने के लिए तैयार नहीं है, कमजोर है, या फिर हम लापरवाही कर रहे हैं, इस कारण से कोविड नाइन्टीन या कोरोना वायरस फैल रहा है। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ के अनुसार किसी व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक तथा सामाजिक रूप से अच्छा होने की स्थिति को स्वास्थ्य कहते हैं। यहाँ पर ये स्वास्थ्य की डेफिनेशन दी हुई है। हम सिर्फ पहले हम सिर्फ सोचते थे कि स्वास्थ्य होने का मतलब बीमारी से बचना, लेकिन ऐसा नहीं है। अगर हम मानसिक और सामाजिक रूप से भी अच्छे नहीं हैं और अपने सभी कार्य अच्छे से नहीं कर पा रहे हैं तो हम, हम स्वस्थ नहीं हैं, हमारे पास स्वास्थ्य की कमी है। स्वास्थ्य को केवल व्यक्तिगत तौर पर नहीं पाया जा सकता क्योंकि यह आसपास की स्थिति और वातावरण पर भी निर्भर करता है। हम अपने आप को कितना ही साफ सुथरा रख लें, लेकिन अगर हम वातावरण को गंदा रखेंगे तो हमें उससे बीमारियाँ हो सकती हैं। इसीलिए सिर्फ व्यक्तिगत तौर पर ही स्वस्थ नहीं रह रहा जा सकता, इसके लिए हमें आसपास की सफाई या वातावरण को भी अच्छा रखना होता है। सामुदायिक व व्यक्तिगत सफाई रखना कोरोना जैसी बीमारी को फैलने से रोकने के लिए एक सामाजिक जिम्मेदारी है। अगर कोरोना को फैलने से बचाना है तो हमें सामुदायिक और व्यक्तिगत दोनों सफाई रखनी पड़ेगी। हमें अपने प्रत्येक सामाजिक व्यक्ति की जिम्मेदारी है कि वह अपने समाज में भी, आस पड़ोस में भी साफ सफाई रखे, जिससे कि औरों को भी यह बीमारी ना फैले।
यहाँ पर स्वास्थ्य की डेफिनेशन दी गई है। स्वास्थ्य क्या है? मानसिक स्वास्थ्य, शारीरिक स्वास्थ्य और सामाजिक स्वास्थ्य। हम इसे तीन में कैटेगराइज कर सकते हैं। मानसिक स्वास्थ्य कब कहेंगे कि हमारे पास है? किसी भी प्रकार के मानसिक तनाव या चिंता से यदि मुक्त हैं तो हम कहेंगे हम मानसिक रूप से स्वस्थ हैं। और शारीरिक स्वास्थ्य, जो व्यक्ति सक्रिय और रोग से मुक्त हो वह शारीरिक रूप से स्वस्थ है। सामाजिक स्वास्थ्य, जो व्यक्ति अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए लोगों से मेलजोल व संवाद कर सके और समाज में अच्छी प्रकार से मिलजुल कर रह पाए, तो इसका मतलब है सामाजिक रूप से भी स्वस्थ है। स्वस्थ और रोग मुक्त होने में क्या अंतर है बच्चों? यह दिमाग, प्रश्न आपके दिमाग में जरूर आ रहा होगा। कभी-कभी रोग मुक्त होने पर भी कोई व्यक्ति अस्वस्थ हो सकता है। ऐसा कैसे हो सकता है कि रोग नहीं है फिर भी अस्वस्थ है? चलिए पता करते हैं। जैसा कि एक अच्छा गायक यदि किसी दिन बीमार नहीं है पर वह ठीक से नहीं गा सकता तो उसे हम अस्वस्थ कहेंगे। बच्चों, रोग मुक्त और स्वस्थ होना दोनों अलग-अलग बात है, क्योंकि रोग मुक्त मतलब हमारे शरीर में कोई रोग नहीं है, लेकिन रोग मुक्त होते हुए भी यदि हम अपने कार्य अच्छे से ना कर पाएं तो हम कहेंगे हम अस्वस्थ हैं। जैसा कि उदाहरण यहाँ पर दिया है कि गायक गाना गाना चाहता है, बीमार नहीं है फिर भी गा नहीं पा रहा, हो सकता है वह मानसिक रूप से सही ना हो। अलग-अलग व्यक्तियों के लिए स्वास्थ्य का अर्थ भिन्न-भिन्न होता है। जैसे एक संगीतकार के फेफड़ों में ऑक्सीजन धारण करने की असाधारण क्षमता होती है और एक नर्तक अपने शरीर को अलग-अलग कठिन मुद्राओं में खींच सकता है। यह हर किसी के लिए संभव नहीं है। सभी व्यक्तियों के लिए स्वास्थ्य का मतलब अलग-अलग होता है। यह उनके कार्य पर निर्भर करता है। यदि वह अपना कार्य सुचारू रूप से कर पा रहे हैं, सही तरह से कर पा रहे हैं, इसका मतलब वह स्वस्थ हैं। लेकिन यदि वह अपने कार्य नहीं कर पा रहे, जैसे कि संगीतकार फेफड़ों में ऑक्सीजन नहीं धारण कर पा रहा है और अच्छे से गा नहीं पा रहा, तो इसका मतलब अस्वस्थ है।
संगीत।
और नर्तक यदि अलग-अलग मुद्राओं में करते हुए अपने नृत्य को नहीं कर पा रहा तो वह भी अस्वस्थ है। यह हर किसी के लिए संभव नहीं है, लेकिन जो इन कार्यों को रोज करता है और आसानी से कर पाता है और वह नहीं कर पा रहा है तो हम उसके लिए बोलेंगे कि वह अस्वस्थ है। पर हम यह नहीं कह सकते कि अन्य लोग स्वस्थ नहीं हैं। दूसरे शब्दों में रोग मुक्त होने का अर्थ यह नहीं है कि व्यक्ति स्वस्थ ही है। इसके विपरीत एक रोगग्रस्त व्यक्ति भी अस्वस्थ हो सकता है। यानी रोग मुक्त होने का मतलब यह नहीं कि वही अस्वस्थ है। ऐसा व्यक्ति जिसे रोग भी है और वह मानसिक रूप से या किसी और कारण से परेशान है तो वह भी अस्वस्थ है।
तो अब हम ये जानते हैं कि किस तरह से अच्छे स्वास्थ्य को प्राप्त करा जा सकता है। अच्छे स्वास्थ्य को प्राप्त करने के लिए कुछ प्रमुख आवश्यकताएं होती हैं, जैसे कि यहाँ पर दी गई हैं। चलिए पढ़ते हैं। स्वस्थ और संतुलित आहार। स्वस्थ आहार का सेवन, हमें हमें संतुलित आहार खाना चाहिए, यानी उसमें सभी पोषक तत्व विद्यमान हो तो हम स्वस्थ रहेंगे। व्यक्तिगत और सामाजिक स्वच्छता, साफ सफाई रखने से बीमारियां दूर रहती हैं। सक्रिय जीवन शैली, मतलब हम अपना कार्य समय पर करें और प्रत्येक कार्य का एक समय निश्चित किया हुआ हो, जैसे समय पर उठें, समय पर सोएं, व्यायाम करें और अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक रहें। नियमित व्यायाम करने से और स्वास्थ्य के प्रति जागरूकता होने से हमारी जीवन शैली सक्रिय रहेगी। अच्छा शारीरिक और सामाजिक वातावरण, हमें हमारे आसपास वातावरण यदि अच्छा होगा और हम शारीरिक रूप से भी स्वस्थ होंगे तो हम अच्छा स्वास्थ्य प्राप्त कर सकते हैं। जैसे स्वच्छ आसपास, अपनी स्वच्छता, उचित कचरा प्रबंधन और स्वच्छ जल, ये सभी सामाजिक वातावरण में शामिल हैं। अच्छे भोजन की उपलब्धता हेतु अच्छी आर्थिक स्थिति। अब गरीबी के कारण भी भोजन अच्छा नहीं मिल पाता या संतुलित आहार नहीं मिल पाता, तब भी हमारा स्वास्थ्य प्रभावित होता है और हम स्वस्थ नहीं रह पाते। तो इसके लिए आर्थिक स्थिति भी अच्छी होना ज़रूरी है। अब अच्छे स्वास्थ्य का क्या महत्व है, क्यों ज़रूरी है कि हमारे पास अच्छा स्वास्थ्य हो? क्योंकि यह हमारी कार्यक्षमता को बढ़ाता है और हमें अपनी गतिविधि करने में मदद करता है। हम अपने काम अच्छे से कर पाएंगे यदि हम स्वस्थ होंगे तो। यह हमें आसानी से सामाजिक और मानसिक दबाव का सामना करने में मदद करता है। यदि हम स्वस्थ होंगे तो हम किसी भी परेशानी का हल आसानी से ढूंढ पाएंगे और मानसिक दबाव से बच जाएंगे। यह हमारे जीवन को आनंदमय बनाता है। केवल एक स्वस्थ व्यक्ति ही खुश रहकर समाज में अपना योगदान दे सकता है। यदि हम स्वस्थ होंगे तो हम खुश भी रहेंगे और यदि हम खुश रहेंगे तो हम समाज के लिए और देश के लिए अच्छे कार्य कर पाएंगे। हमें अच्छा स्वास्थ्य केवल अपने लिए ही नहीं बल्कि समाज और देश के लिए भी चाहिए। बच्चों, इससे संबंधित अब कुछ प्रश्न दिए गए हैं, प्रश्न देखते हैं। प्रश्न एक, स्वास्थ्य क्या है, इसका महत्व लिखिए। इसका उत्तर है, किसी व्यक्ति के शारीरिक, मानसिक और सामाजिक रूप से अच्छा होने की स्थिति को स्वास्थ्य कहते हैं। इसका महत्व है, अच्छे स्वास्थ्य का महत्व यह हमारी कार्यक्षमता को बढ़ाता है और हमें अपनी गतिविधि करने में मदद करता है। व्यक्तिगत और सामाजिक दबाव का सामना करने में मदद करता है। यह हमारे जीवन को आनंदमय बनाता है और स्वस्थ व्यक्ति ही समाज और देश हित में योगदान दे सकता है। बच्चों, इसका उत्तर यहाँ से यहाँ तक है।
प्रश्न दो है, रोग मुक्त होना स्वस्थ होने से किस प्रकार अलग है, स्पष्ट करें। यहाँ पर हमें रोग मुक्त और स्वस्थ में अंतर बताना है। इसका उत्तर हमें यहाँ से यहाँ तक लिखना है। रोग मुक्त ऐसी अवस्था होती है जिसमें बीमारी का अभाव होता है, यानी जिसमें कोई बीमारी नहीं है। लेकिन रोग में रोग मुक्त व्यक्ति अस्वस्थ भी हो सकता है। जबकि स्वस्थ का मतलब क्या है? ऐसी अवस्था जिसमें व्यक्ति शारीरिक, मानसिक तथा सामाजिक रूप से अपनी क्षमताओं का उपयोग कर सके। स्वस्थ व्यक्ति इन सारा शारीरिक, मानसिक और सामाजिक रूप से अपने सभी कार्य आसानी से कर सकता है। रोगमुक्त एक व्यक्तिगत अवस्था है, यह व्यक्ति के साथ ही होगी कि वह हम कहेंगे व्यक्ति रोगमुक्त है। यह व्यक्तिगत, मानसिक और सामाजिक रूप से अच्छा होने की अवस्था है। और जब हम कहेंगे कि व्यक्ति स्वस्थ है, इसका मतलब वह तीनों प्रकार से व्यक्तिगत, मानसिक और सामाजिक रूप से सभी प्रकार से अच्छा है, बढ़िया है, यानी बीमार नहीं है।
तीनों
प्रश्न तीन, अच्छे स्वास्थ्य के लिए ऊपर दी गई प्रमुख आवश्यकताओं के अतिरिक्त कुछ अन्य आवश्यकताएँ भी हो सकती है, सोचकर लिखिए। यहाँ पर अच्छे स्वास्थ्य के लिए कुछ आवश्यकताएँ दी गई हैं, जैसे स्वस्थ रहने के लिए संतुलित आहार, स्वच्छता, सक्रिय जीवन शैली, शारीरिक सामाजिक वातावरण, अच्छा भोजन और अच्छी आर्थिक स्थिति। इसके अलावा भी अनेक पहलू हैं जो हमें अच्छा स्वास्थ्य दे सकते हैं, जैसे कि अच्छे स्वास्थ्य के लिए व्यक्ति को मानसिक दबाव से मुक्त रहना चाहिए और व्यक्ति को नशीले पदार्थ, शराब या किसी अन्य बुरी लत से दूर रहना चाहिए। इन ये नियम भी अगर हम अपनाएँगे तो हम स्वस्थ रहेंगे। स्वास्थ्य का मानसिक, सामाजिक व भावनात्मक पहलू क्या है, स्पष्ट कीजिए। स्वास्थ्य का मानसिक पहलू है किसी भी प्रकार के मानसिक दबाव या चिंता से मुक्त होना। और इसका सामाजिक प्रभाव है व्यक्ति लोगों से मेलजोल व संवाद आसानी से करने में सक्षम हो। और भावनात्मक पहलू है व्यक्ति अपनी भावनाओं के आवेग को आसानी से संभालने में सक्षम हो। बच्चों, आज की worksheet में बीमारी से संबंधित हमने बहुत पढ़ा। अब जरा कोविड की भी बात कर लें। कोविड के संबंध में उचित व्यवहार है कि हम इससे सुरक्षित रहने के लिए मास्क पहने, घर पर रहें और घर पर रहकर ही अपने स्वास्थ्य को बनाए रखें। बच्चों, आज की worksheet में हमें इतना ही करना है। अगर आपको यह वीडियो मेरे इस तरह से समझाने से समझ आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और स्वस्थ रहें।
यदि जल्द।
जल्द ही नेक्स्ट worksheet के सॉल्यूशन के साथ मिलेंगे।